ऑलराइट गाइज, तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बढ़िया होंगे। स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो गाइज आज भी हमारे पास बहुत सारी इंटरेस्टिंग अपडेट्स हैं इंडियन व्लॉगिंग कम्युनिटी को लेकर। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी आज की फर्स्ट अपडेट की तरफ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले हैं Jannu Stuntz versus Sam Stunts के बारे में। सो गाइज jannu stuntz को तो आप सब जानते ही हैं, बट अगर आप लोग sam stunts को नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं sam stunts भी जो है जम्मू से एक स्टंट राइडर है। सो होता कुछ ऐसा है कि रिसेंटली sam stunts की साइड से एक रील आउट हुई जिसमें वो jannu stuntz को नो हैंड व्हीली के लिए चैलेंज किया। सो गाइस sam stunts की इस रील के बाद jannu stuntz की साइड से एक रील आउट हुई जिसमें वो sam stunts की चैलेंज को एक्सेप्ट करते हुए ये वाली रील अपलोड किया। ऑल्सो sam stunts को स्टोरी में टैग करते हुए लिखे challenge accepted done. Also guys अगर आपने jannu stuntz का लास्ट वाला ब्लॉग देख लिया होगा तो आपको पता होगा उनका स्टंट्स करते करते क्रैश हो गया था। सो गाइस इसके बाद sam stunts की साइड से कल एक ब्लॉग आउट हुआ जिसमें वो jannu stuntz को रिप्लाई करते हुए कुछ ये कहे।
तो भाई पहला चैलेंज जो दिया था मैंने jannu stuntz को भाई, जो कि था भाई नो हैंड व्हीली। एंड भाई तुम्हें पता है भाई नो हैंड व्हीली में भाई क्या हुआ है, जिसको नहीं पता भाई जाके फुल व्लॉग्स देख लो भाई, वहां पे जाके पीछे छिलोगी है भाई की। भाई ऐसा कुछ नहीं है भाई, मैं भी गिरता हूँ भाई, स्पोर्ट्स है यार ये, ऐसा कुछ नहीं है कि भाई कोई नहीं गिरता भाई, मैं भी कभी भी गिर जाता हूँ भाई, स्पोर्ट्स है, कभी भी कुछ होता है। मैंने नॉर्मल फ्रेंडली चैलेंज किया, that's it भाई, कोई वैर नहीं है, रियल लाइफ में कोई वैर नहीं है भाई।
सो गाइज ये तो था रिप्लाई, बट मैं आपको बता दूं इसी व्लॉग में sam stunts ने इंडिया में जो हाईएस्ट नो हैंड व्हीली का रिकॉर्ड था which is one eighty six point two metres, उस रिकॉर्ड को बड़ी आसानी से तोड़ दिया एंड sam stunts ने लगभग चार सौ मीटर प्लस एक नया रिकॉर्ड बनाया। सो चलिए मैं आपको उनके व्लॉग की छोटी सी क्लिप दिखा देता हूँ। बाकी अगर आपको फुल वीडियो देखना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो गाइज यार जैसा कि आपने देखा किस तरीके से sam stunts ने इंडिया का हाईएस्ट नो हैंड व्हीली का रिकॉर्ड ब्रेक किया। सो आपके हिसाब से इंडिया का बेस्ट स्टंट राइडर कौन है, comment करके जरूर बताना। एनीवेज चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। सो नेक्स्ट अपडेट निकल के आ रही है सौरव जोशी व्लॉग्स की साइड से। सो गाइज उनकी साइड से आज एक व्लॉग आउट हुआ जिसमें वो ये बताया कि अभी उनका भी एक सुपर बाइक लेने का प्लान बन रहा है। बाकी इसके बारे में बात करते हुए सौरव जोशी ने अपने व्लॉग में क्या कुछ कहा आप देखिए।
अब तो मेरे को भी लग रहा है मुझे बाइक चलानी चाहिए, मुझे नई बाइक खरीदनी चाहिए। क्या कहते हो गाइस, क्या खरीदनी चाहिए न्यू सुपर बाइक? अब की बार तो सुपर बाइक खरीदेंगे खरीदेंगे तो भाई निंजा या फिर B M W S thousand H two, क्या कहते हो गाइस? मैं सोच रहा हूँ सुपर बाइक लेने की यार, मजा आ गया चला के यार। कौन सी लेनी चाहिए?
तीनों लेते बताओ, तीनों एक एक अलग अलग लेते।
अलग अलग। तू चुप है, तू अभी चार साल बाद लेगा।
अरे।
मेरे को तो बी एम डब्ल्यू पसंद है, मैं तो बी एम डब्ल्यू सोच रहा हूँ।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। सो नेक्स्ट अपडेट निकल के आ रही है aamir majid की साइड से। सो गाइस जैसा कि आप सब जानते हैं अभी कुछ टाइम पहले aamir majid को लेकर एक फेक क्लिप सर्कुलेट हो रही थी जिसमें ये बताया जा रहा था कि aamir majid ट्रक के पीछे ड्रिंक कर रहे हैं। बट गाइस उसके बाद वहां पर जो बच्चे थे उनसे हमें ये पता चला कि aamir majid ने ड्रिंक नहीं किया था। ऑल्सो आमिर भाई ने मुझे भी इंस्टा पर डी एम करते हुए इस चीज को क्लियर किया था कि वो ड्रिंक वगैरह नहीं करते। सो गाइस अभी aamir majid रिसेंटली उन बच्चों के साथ फिर से मिले जिसके बाद वो उस वायरल क्लिप के ऊपर भी रिएक्ट किया, आप देखिए।
अस्सलाम
वालेकुम सलाम गाइस, मिल गया ये बंदा भाई, देख पा रहे हो गाइस व्लॉग।
आमिर भाई आपके बारे में बहुत वो हुए है, बहुत बंदे,
कुत्ते हाथी जब चलता है तो कुत्ते कितने भौंकते हैं, आते ना हमारे पास आते हैं कुत्ते की तरह जाते हैं फिर मिलके भाई, जाने देना कोई नहीं है।
वो तो है सही बात है।
जो चाहने वाले हैं तुम्हारे लिए रुकता हूँ ना भाई हर बार।
सो गाइज यार क्या कहते हो आप इसके बारे में, comment करके ज़रूर बताना। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। सो नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं अरमान राइडर एंड aamir majid के बारे में। बट गाइज उसके बारे में बात करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दो यार, फ्री में हो जाता है। सो गाइज मैं आपको बता दूं, रिसेंटली aamir majid ने अपने ब्लॉग में ये कहा था कि कुछ लोगों को रोड पर देखकर अच्छा लग रहा है, बट किसी को भी वो चीज़ समझ नहीं आई थी कि एक्चुअल में उस क्लिप में aamir majid किसके बारे में बात कर रहे हैं।
आज ये दोनों को ना एक साथ फ्रेम मार देखा बहुत अच्छा लगा, और कुछ लोगों को ना रोड पे देखे बहुत अच्छा लग रहा है यार। इसलिए बोलते ना कभी भी ना आसमान की तरफ नहीं थूकना चाहिए, पर देख इंसान थूकता है तो फिर यही हाल होता है भाई, बहुत बुरा हाल होता है यार।
सो गाइज इसके बाद अभी दो दिन पहले अरमान राइडर उनके इंस्टा पर लाइव आए थे, जहां पर वो ये कहे कि aamir majid ने ये सब उनके लिए बोला था।
लास्ट व्लॉग में ये डाला था कि भाई कुछ बंदे रोड पे आ गए हैं, ठीक है ना, पैदल चल रहे हैं बंदे, तो भाई पैदल चलते हुए ना कुछ बंदों को मैं पैदल देख रहा हूँ और मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है ये वो। सो भाई मैंने हेलमेट पकड़ी हुई थी, एक बंदा इंसान ना गाड़ी में जाता है, ठीक है ना, अपनी गर्लफ्रेंड के साथ, अपनी बंदी के साथ होता है। सो उसने ना मेरे को मतलब ऐसे बोलते, मैंने हेलमेट पकड़ी थी, मेरा दोस्त आ रहा था बाइक लेके नीचे से, ठीक है ना, तो एक बंदे ने ना मेरे को मतलब बोला, फिर बाद में व्लॉग में भी बोल दिया। सो आप लोगों को समझ नहीं आया था, सो मैंने अभी व्लॉग नहीं डाला है। भाई उस बंदे की खुद की औकात भी दो हज़ार सत्रह अठारह में जो हालत होती है ना, उसके भाई बीस बीस रुपए का ना तेल मेरे पैसों से डाला है, ठीक है ना, ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा मैं।
अरे भाई मत करो यार, इतना मत करो भाई, क्या हो गया आपको?
<laughs> अली भाई बोलते हैं यार भाई को भी तरस आता है भाई उस बंदे को देख के यार, बट बहुत बहुत बेशर्म है भाई, अभी भी पता नहीं कहाँ कहाँ गलियों में ना मार चल रही है भाई।
एनीवेज चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। सो नेक्स्ट अपडेट निकल के आ रही है रजत दलाल की साइड से। सो गाइस जैसा कि आप सबको पता होगा, अभी कुछ टाइम पहले रजत दलाल का जो मेन इंस्टा अकाउंट है वो हैक हो गया था। बट मैं आपको बता दूं फाइनली आज उनका इंस्टा अकाउंट वापस आ चुका है एंड उनकी साइड से एक इंस्टा स्टोरी भी आउट हुई, आप देखिए।
तो भाई सारे भाइयों को राम राम। कितने चालीस दिन लग गए हमें यहाँ वापसी आते हुए। सुकून है एक। तो चलो करते हैं शुरू।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। सो नेक्स्ट अपडेट निकल के आ रही है समय रैना एंड मुनव्वर फारूकी की साइड से। सो गाइस समय रैना की साइड से कल एक इंस्टा स्टोरी आउट हुई जिसमें वो एंड मुनव्वर फारूकी एक दूसरे को फनी वे में ट्रोल करते हुए दिखे, आप देखिए।
समय भैंसा
पैसा निकालूं?
भैंसा निकाल।
अभी निकालता हूँ। दोस्तों ये बहुत सिंपल होता है जीतना। मैंने people are asking for tips, मैं सिखाता हूँ ये कैसे करना है। And that's how you get yourself a gift.
क्या बात है।
भाई ऐसे सोच के किसी लड़की को गिफ्ट देना है भाई, आप निकलेगा देख तेरे से। देखा जैसे ही प्यार का मैटर आ गया, मुनावर चार चार निकालेगा अभी।
सो गाइस यार बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।